Hello my dear friends, मैं Vivek Kumar आप सभी का आपके और अपने YouTube चैनल UV Competitions पे स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, रोजाना 9 बजे स्पेशल फॉर सीटी समान पात्रता परीक्षा राजस्थान 2023 एग्जाम के लिए हम पढ़ रहे हैं राजस्थान के इतिहास की महत्वपूर्ण और ऐतिहासिक घटनाएं। साथियों, अब तक के हमने वीडियो में 1700 ईस्वी यानी कि 18वीं शताब्दी तक की घटनाएं पढ़ चुके हैं और आज का हमारा वीडियो है 1800 ईस्वी यानी कि 19वीं शताब्दी की घटनाओं को लेकर। साथियों, राजस्थान राज्य जो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत देश का सबसे बड़ा राज्य है, तो यहाँ पर बहुत सारी अनगिनत घटनाएं हुई जो कि मुख्य मुख्य घटनाएं हमने शामिल की है 1800 ईस्वी की यानी कि 19वीं शताब्दी की। साथियों, मेरे 19वीं शताब्दी में अंग्रेजों का आगमन हो चुका था, यानी कि राजस्थान राज्य में भी अंग्रेजों का आगमन हो चुका था। और 1800 ईस्वी के इतिहास में जॉर्ज थॉमस यानी कि जॉर्ज थॉमस ने अपने इतिहास ग्रंथ में सबसे पहले राजस्थान के लिए राजपूताना शब्द का प्रयोग किया था। जॉर्ज थॉमस ने किसका प्रयोग किया था? राजपूताना शब्द का राजस्थान के लिए। कब किया था? 1800 ईस्वी में। साथियों, इनकी एक बुक आई थी annals and antiquities of Rajasthan, उसमें भी इन्होंने इसका जिक्र किया है। राजपूताना का मतलब होता है राजपूतों की धरती, क्योंकि राजस्थान राज्य छोटे छोटे राज, राज्यों में विभक्त था, बटा हुआ था और प्रत्येक राज्य का एक ना एक राजा था और राजपूत की धरती के कारण इसको कहा जाता था राजपूताना। 1803 ईस्वी में अंग्रेजों व सिंधिया के मध्य लासवाड़ी का युद्ध हुआ और इस लासवाड़ी के युद्ध में सिंधिया की पराजय हुई थी, सिंधिया की हार हुई थी। 1803 ईस्वी में ही 25 सितंबर 1803 ईस्वी को भरतपुर नरेश रणजीत सिंह ने अंग्रेजों से स्थायी मित्रता की संधि की और उसके अनुसार कृष्णगढ़, कठुम्बर, रेवाड़ी, गोकुल और सहड़ के 5 परगने भरतपुर राज्य में माने गए। 1804 तीन ईस्वी में ही 12 दिसंबर 1803 ईस्वी को जयपुर महाराजा की मित्रता और पारस्परिक सहायता के लिए अंग्रेजों से संधि हुई। तो अंग्रेजों से संधि होना शुरू हो गया था 1800 ईस्वी में, यानी कि 19वीं शताब्दी जब आई तो अंग्रेजों से संधि होना सब शुरू हो चुका था। 1804 ईस्वी में भरतपुर नरेश ने होलकर को अंग्रेजों के विरुद्ध सहायता दी थी। 1805 ईस्वी में जोधपुर नरेश मानसिंह ने जोधपुर किले में हस्तलिखित ग्रंथों के पुस्तकालय की स्थापना की। हैंड रिटन लाइब्रेरी बनाई थी जोधपुर नरेश मानसिंह ने जोधपुर के किले में 1805 ईस्वी में। 1805 ईस्वी में ही 17 अप्रैल 1805 ईस्वी को भरतपुर नरेश ने अंग्रेजों से दोबारा मित्रता व आपसी सहायता की संधि की।
1805 ईस्वी में ही दोबारा इस संधि को से 1803 ईस्वी में अंग्रेजों द्वारा दिए गए पांच परगने भरतपुर से ले लिए गए तथा भरतपुर नरेश ने 20 लाख रुपए युद्ध के हर्जाने के रूप में भी अंग्रेजों को दिए थे। साथियों, उसके बाद 1807 ईस्वी की घटना आई तो 1807 ईस्वी में मेवाड़ की राजकुमारी कृष्णा कुमारी के विवाह की रस्साकसी के कारण यानी कि विवाद हुआ। जयपुर नरेश जगत सिंह व जोधपुर नरेश मानसिंह की सेना के बीच परबतसर की घाटी यानी कि गिंगोली का युद्ध हुआ और जिसमें जोधपुर नरेश मानसिंह की सेना हार गई थी। 1807 ईस्वी में राजकुमारी कृष्णा कुमारी के विवाह को लेकर मतभेद हुए थे और उन मतभेदों के चलते हुए नरेश जो कि जयपुर नरेश जगत सिंह व जोधपुर नरेश मानसिंह के बीच गिंगोली का युद्ध हुआ और इसमें जोधपुर नरेश मानसिंह की सेना हार गई थी। साथियों, 1810 ईस्वी में उदयपुर के महाराणा भीम सिंह ने अमीर खां के प्रस्ताव पर राजकुमारी कृष्णा कुमारी को जहर पिलाकर मार डाला था 1810 ईस्वी में। 1817 ईस्वी में अमीर खां और अंग्रेजों के मध्य संधि हुई। 1817 ईस्वी में ही अमीर खां टोंक का नवाब बना। 1817 ईस्वी में ही 9 नवंबर को करौली राज्य ने अंग्रेजों से मित्रता की सहायता की संधि की। 1817 ईस्वी में 26 दिसंबर 1817 ईस्वी को कोटा राज्य ने अंग्रेजों से मित्रता व सहायता की संधि की। आई 1818 ईस्वी और 1818 ईस्वी में झाला वंशजों ने झालावाड़ राज्य की स्थापना की। 1818 ईस्वी में ही 31 अक्टूबर 1818 ईस्वी को सिरोही राज्य की अंग्रेजों से मित्रता व सहायता की संधि हुई। 1818 ईस्वी में ही मेवाड़ में ईस्ट इंडिया कंपनी की संधि हुई। मेवाड़ से ईस्ट इंडिया कंपनी की संधि हुई। 1819 ईस्वी में जैसलमेर के महाराव मूल राज ने ईस्ट इंडिया कंपनी से भी संधि कर ली। 1822 ईस्वी में राजस्थान में चली आ रही प्रथाएं, कुप्रीतियां, अंधविश्वास को खात्मा शुरू होने लगा और 1822 ईस्वी में बूंदी में सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। साथियों, मेरे सती प्रथा एक अंधविश्वासी प्रथा है जिसमें पुराने समय में यदि कोई व्यक्ति मर जाता था या उसका निधन हो जाता था तो उसकी पत्नी को भी उसके साथ चिता में बैठना होता था, यानी कि सती होना था और उसे जिंदा ही दफना दिया, सॉरी जला दिया जाता था। तो इस प्रथा को 1822 ईस्वी में गैरकानूनी घोषित कर दिया गया बूंदी में। 1823 ईस्वी में सिरोही राज्य की अंग्रेजों से संधि हुई 1832 ईस्वी में अजमेर में राजपूताना रेजिडेंसी कायम हुई और 1834 ईस्वी में कोटा तथा उदयपुर राज्यों में सर्वप्रथम कन्या वध को गैर कानूनी घोषित किया गया। कन्या वध जो कि अपराध है, सेव गर्ल्स चाइल्ड। साथियों मेरे पुराने समय में या अभी भी सब होता है कि कन्यावध जो है कि बच्चियों को, जो छोटी बच्चियां होती है, लड़कियां होती है, उनको या तो कोख में ही मार दिया जाता है या उनके जन्म होते ही उन्हें मार दिया जाता है। तो कोटा तथा उदयपुर राज्यों में सर्वप्रथम कन्यावध जो था उसको गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। 1835 ईस्वी में सर्वप्रथम शेखावटी में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए शेखावटी ब्रिगेड की स्थापना की गई। 1835 ईस्वी में जोधपुर लीजियन का गठन हुआ। 1836 ईस्वी में अजमेर में सर्वप्रथम अंग्रेजी सरकारी स्कूल की स्थापना की गई। 1837 ईस्वी में एरिनपुरा छावनी सिरोही स्थापित की गई। 1837 ईस्वी में कोटा राज्य का विभाजन हो गया। 1837 में झालावाड़ के नए राज्य का निर्माण हुआ, क्योंकि कोटा राज्य का विभाजन हुआ तो कोटा राज्य से भी कुछ हिस्सा टूटा और वो झालावाड़ राज्य में मिला, तो झालावाड़ के नए राज्य का निर्माण हुआ। 1838 ईस्वी में माधव सिंह द्वारा नए झालावाड़ राज्य की स्थापना की गई। नींव रख दी गई थी झाला राजा के द्वारा। माधव सिंह ने नए झालावाड़ की स्थापना की थी 1838 ईस्वी में। अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में अजमेर कमिश्नर सदरलैंड ने अंग्रेजी सेना लेकर जोधपुर दुर्ग पर कब्जा किया था। 1841 ईस्वी में मेवाड़ भील कोर की स्थापना हुई थी। 1841 ईस्वी में ही जोधपुर राज्य ने त्याग प्रथा को रोकने के लिए नियम बनाए थे। 1842 ईस्वी में अलवर व भरतपुर राज्यों में अंग्रेजी शिक्षा की पहली स्कूल स्थापित की गई थी। 1844 ईस्वी में जयपुर, जोधपुर, उदयपुर राज्यों में कन्यावध को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। उसके बाद जयपुर में महाराजा स्कूल की स्थापना हुई 1844 ईस्वी में। 1845 ईस्वी की बात करें तो 1845 ईस्वी में AGG agent to governor general का कार्यालय अजमेर से माउंट आबू स्थानांतरित कर दिया गया। 1847 ईस्वी में जयपुर राज्य में बच्चों को बेचने को अवैध घोषित किया गया। 1848 ईस्वी में अजमेर नगर की पहली बार जनगणना हुई। अठारह सौ तिरपन ईस्वी में उदयपुर में डाकन प्रथा को गैरकानूनी घोषित किया गया। साथियों, राजस्थान राज्य में ही नहीं अपितु तो पूरे भारत में बहुत सारी अंधविश्वासी प्रथाएं जिनका समय समय पर इन पर गैरकानूनी घोषित किया गया, लेकिन कुछ हिस्सों में अभी भी ऐसी ऐसी अंधविश्वासी प्रथाएं जिनको रोक पाना मुश्किल होता जा रहा है। साथियों, ये अंधविश्वासी प्रथाएं समाज ही नहीं अपितु पूरे सर लोगों को झकझोर कर देती है। कुछ प्रथाएं तो ऐसी है कि जो कि इतनी बड़ी सजा की देती है कि जिन्हें सहन कर पाना भी मुश्किल होता है। साथियों, मैंने अठारह सौ छप्पन ईस्वी में जयपुर में रामनिवास बाग की नींव रखी गई। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में 28 मई को सैनिक विद्रोह हुआ राजस्थान राज्य में और भारत में सिपाही विद्रोह मेरठ से प्रारंभ हुआ था। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की अलग जग गई और राजस्थान राज्य में भी 28 मई को सैनिक विद्रोह हो गया और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो कि अंग्रेजों के विरुद्ध थी उसकी अलग जगी और उसका कहते हैं कि क्या नाम है प्रारंभ हो चुका था। अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में कोटा में मेजर रॉबर्ट्स तथा अन्य स्थानों पर अंग्रेज अधिकारियों ने नियंत्रण स्थापित किया। अठारह सौ साठ ईस्वी में झालावाड़ नरेश पृथ्वी सिंह ने झालरापाटन के पास नवलखा दुर्ग की नींव रखी थी। अठारह सौ इकसठ ईस्वी में बीकानेर नरेश को सिपाही विद्रोह के वक्त की सेवा के उपलक्ष्य में सिरसा जिले के टीबी परगने के इकतालीस गांव मिले थे। अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में बूंदी में अंग्रेजी स्कूल खुला। अठारह सौ चौसठ ईस्वी में आउवा के कुशाल सिंह आज़ादी की अलग जगाने वाले सूरमा का उदयपुर में स्वर्गवास हो गया। साथियों, आउवा के कुशाल सिंह, ठाकुर कुशाल सिंह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के अहम योद्धा थे और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति यानी कि राजस्थान में क्रांति की अलग जगाने वाले सूरमा थे और इनका अठारह सौ चौसठ ईस्वी में निधन हो गया। अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में उदयपुर में अंग्रेजी भाषा की शिक्षा दी जाने लगी। अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में टोंक का नवाब राजगद्दी से हटाया गया तथा लावा ठिकाना टोंक से स्वतंत्र किया गया। अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में जोधपुर में अंग्रेजी स्कूल खुला, प्रथम अंग्रेजी स्कूल। अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में राज्य में चकबंदी प्रथा लागू की गई खेतों के लिए। अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में ब्रिटिश सरकार ने जनजातीय अपराध कानून बनाया। अठारह सौ बहत्तर में बीकानेर में पहला सरकारी स्कूल खुला। अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में कोटा में पहला डाकघर खुला, पहला पोस्ट ऑफिस। अठारह सौ चौंतीस, सॉरी, चौहत्तर ईस्वी में बारह जून अठारह सौ चौहत्तर को स्वामी दयानंद सरस्वती के सत्यार्थ प्रकाश ग्रंथ की रचना हुई, जिसका प्रकाशन अठारह सौ बयासी ईस्वी में उदयपुर में हुआ था। अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में आगरा फोर्ट में बांदीकुई के मध्य रेल चली, जो कि राज्य में प्रथम बार रेल चली थी और प्रथम रेल देश में चली थी मुंबई से ठाणे के बीच। अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में दस अप्रैल अठारह सौ पचहत्तर को आर्य समाज की मुंबई में स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापना की गई। स्वामी दयानंद सरस्वती जिन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी, कब की थी? दस अप्रैल अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी को।
अठारह सौ पिचहत्तर ईस्वी में 21 अक्टूबर को अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना की गई और वर्तमान में यह कॉलेज चल रहा है। अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में 22 फरवरी को वाल्टर कृत हितकारिणी सभा की स्थापना हुई। अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में 2 जुलाई को उदयपुर में विवाह संबंधी कठिनाई को निराकरण हेतु देश हितैषिणी सभा की स्थापना की गई। अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में 17 फरवरी को जोधपुर में प्रथम जनगणना की गई। अठारह सौ तिरासी ईस्वी में आर्य समाज की परोपकारिणी सभा का पुनर्गठन कर उदयपुर में इसका पंजीयन हुआ। अठारह सौ तिरासी ईस्वी में 30 अक्टूबर को अजमेर में आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती का निधन हो गया। अठारह सौ चौरासी ईस्वी में जोधपुर में नगरपालिका की स्थापना हुई। अठारह सौ पिचासी ईस्वी में जोधपुर राज्य में बाल विवाह प्रतिबंध कानून बनाया गया। अठारह सौ पिचासी ईस्वी में ही जोधपुर में सरकारी कर्मचारियों के लिए खादी पहनना अनिवार्य किया गया। अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में झालावाड़ के शासक जालिम सिंह ने भारत सरकार के ने सॉरी झालावाड़ के शासक जालिम सिंह से भारत सरकार ने शासन अधिकार छीने। अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में जोधपुर में इतिहास विभाग की स्थापना हुई। अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में एजीजी वाल्टर की अध्यक्षता में वाल्टर कृत राज्यकारिणी राजपूत हितकारिणी सभा की स्थापना अजमेर राज्य में हुई। अठारह सौ नब्बे ईस्वी में भीलवाड़ा में कपास और ऊन उठने का कारखाना स्थापित किया गया। अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में ब्यावर में कृष्णा कॉटन मिल की स्थापना हुई। अठारह सौ बानवे ईस्वी में श्यामजी कृष्ण वर्मा को उदयपुर राज्य परिषद का सदस्य नियुक्त किया गया। अठारह सौ पचानवे ईस्वी में 22 फरवरी को उदयपुर में प्रथम तारघर की स्थापना हुई। उसके बाद अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में बिजोलिया किसान आंदोलन प्रारंभ हो चुका था और अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में उदयपुर में रेलवे की स्थापना हुई थी। तो इस तरह से राजस्थान राज्य में 1800 ईस्वी की यानी कि 19वीं शताब्दी की घटनाएं हुई। और हमारा नेक्स्ट टॉपिक है राजस्थान के इतिहास की महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाएं, जिसमें हम 1900 ईस्वी यानी कि 20वीं शताब्दी की ऐतिहासिक घटनाओं के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Rajasthan CET exam 2023 की बेस्ट बुक के बारे में। यह बेस्ट बुक चक्षु प्रकाशन की है। साथियों मेरे, राजस्थान समान पात्रता परीक्षा 2023 सीनियर सेकेंडरी लेवल के लिए यह बुक अत्यंत महत्वपूर्ण और बेहतरीन बुक है। साथियों, इस बुक में राजस्थान का इतिहास, कला, साहित्य, संस्कृति, परंपरा, विरासत, भारत एवं राजस्थान का भूगोल, राजस्थान पर विशेष बल के साथ भारतीय राजनीतिक व्यवस्था, राजस्थान की अर्थव्यवस्था, दैनिक विज्ञान, तार्किक विवेचना एवं मानसिक योग्यता, सामान्य हिंदी, जनरल इंग्लिश, कंप्यूटर का ज्ञान, समसामयिक घटनाएं इत्यादि, यानी कि राजस्थान राज्य की समान पात्रता परीक्षा के संपूर्ण सिलेबस को कवर किया गया है।
साथियों, इस बेहतरीन बुक में आपको यह सारा कुछ पढ़ने के लिए भी मिलेगा और इसके अलावा मिलेंगे 20 प्रैक्टिस सेट। कुल मिलाकर बुक कैसी है? बहुत अच्छी बुक है। 20 प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, उनतीस सौ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि आपकी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण साबित होंगे। साथियों, ये बुक जो है ये ऑनलाइन अवेलेबल है। आप इस बुक को ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं और ऑफलाइन अपने नज़दीकी बुक स्टोर से परचेज कर सकते हैं। ऑनलाइन यह बुक अमेजन और फ्लिपकार्ट दोनों पर उपलब्ध है। यहाँ से आप ऑनलाइन परचेज कीजिए। चक्षु प्रकाशन की महत्वपूर्ण और शानदार ज़बरदस्त बुक जो कि बेस्ट बुक है Rajasthan CET exam 2023 के लिए। साथियों, मेरा वीडियो अच्छा लगा तो धन्यवाद और थैंक यू सो मच. ऐसे ही वीडियो हम लाते रहेंगे और आप देखते रहिए, बने रहिए हमारे साथ। और साथियों मेरे, यदि अभी तक आपने हमारा छोटा सा चैनल है UV Competition सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे साथ इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी जुड़े। इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर जुड़ने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। और साथ ही साथ वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट जरूर करें, आपका कमेंट हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। मैं लेकर हाजिर हूँगा दोबारा से आपके सामने एक नया वीडियो, और वीडियो आपका ज़बरदस्त होगा और शानदार वीडियो कंटेंट, आपको बहुत अच्छा कंटेंट दूंगा। ऐसा कंटेंट, बेहतरीन कंटेंट आपको हमेशा मिलता रहेगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ आपके और अपने YouTube channel UV Competitions पर।